नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ईडी ने मुख्यमंत्री को भेजा पत्र, कहा आप नहीं आएंगे तो हम खुद आएंगे आपके पास। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर अपना बयान दर्ज कराने के लिए पाँच दिनों 16 से लेकर 20 जनवरी तक का समय दिया है। इन पाँच दिनों में दो दिन के अंदर उन्हें बयान दर्ज कराने के लिए समय और जगह बताने को कहा गया है। साथ ही चेतावनी भी दी गई है कि अगर वह बयान दर्ज कराने नहीं आएंगे तो ईडी खुद उनके पास पहुंचेगा। प्रवर्तन निदेशालय ने मुख्यमंत्री को भेजे गए पत्र को समन समझने को कहा है। मुख्यमंत्री को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि कानून सबके लिए बराबर है। आप मुख्यमंत्री हैं, इसका मतलब यह नहीं कि आप कानून से ऊपर हैं। ईडी द्वारा भेजा गया समन कानून सम्मत है, आपको इसका अनुपालन करते हुए अपना बयान दर्ज कराना ही होगा। ईडी ने पत्र में लिखा है कि इससे पहले आपको पत्र समन भेजकर सात दिनों का समय दिया गया था। इन सात दिनों में दो दिन के अंदर आपको उपयुक्त जगह बताना और बयान दर्ज कराने का समय भी दिया गया था, लेकिन आपने प्रवर्तन निदेशालय पर दुर्भावना से प्रेरित होकर काम करने का आरोप लगाया। आपने कानून का पालन नहीं किया। आप ईडी द्वारा भेजे गए कानून सम्मत समन का अनुपालन करें और दो दिनों के अंदर बयान दर्ज कराने के लिए जगह और समय बताएं। समन का अनुपालन नहीं करने की स्थिति में निदेशालय इसका अनुपालन कराने के लिए बाध्य होगा और आपका बयान दर्ज करने के लिए खुद ही आपके पास पहुंचेगा। एफआईएच महिला हॉकी में अमेरिका से हारी भारतीय महिला टीम। झारखंड की राजधानी रांची में चल रहे एफआईएच महिला हॉकी ओलंपिक क्वालिफायर 2024 के अपने पहले मैच में भारतीय महिला हॉकी टीम को संयुक्त राज्य अमेरिका से हार का सामना करना पड़ा है। भारत इस मुकाबले में जीरो एक गोल से हार गया है। इस हार के बाद भारत के लिए अब ग्रुप मैचों के दोनों मुकाबले जीतने जरूरी हो गए हैं, क्योंकि एक पूल की चार टीमों में से दो ही टीमें सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाइंग करेगी और फाइनल के बाद टॉप की तीन टीमें पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाइंग करेंगी। इससे पहले हुए तीनों मुकाबले में जर्मनी ने चिलो को, जापान ने चेक रिपब्लिक को और न्यूजीलैंड ने इटली को हराया है। बंगाल में तीनों साधुओं की पिटाई के मामले में बारह गिरफ्तार। मकर संक्रांति के मौके पर बंगाल के गंगा सागर में स्नान करने जा रहे यूपी के तीन साधुओं को भीड़ ने निर्वस्त्र कर बुरी तरह से पीटा है। कुछ स्थानीय लोगों ने मौके पर पहुंचकर पुलिस की मदद से साधुओं की भीड़ से जान बचाई। इंटरनेट मीडिया पर पिटाई की घटना का वीडियो प्रसारित हुआ। वीडियो में तीनों साधु हाथ जोड़कर भीड़ से जान बकसने की गुहार लगाते दिख रहे। भीड़ उन्हें पीटते हुए दिखती है। इसी बीच साधुओं के कपड़े भी खींच लिए जाते हैं, जिससे वो निर्वस्त्र हो जाते हैं। भीड़ में शामिल कुछ लोग साधु का बाल खींचते हुए भी दिखते हैं। बता दें, पुरुलिया जिला पुलिस ने साधुओं की पिटाई के मामले में बारह लोगों को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए लोगों पर बच्चा चोरी की अफवाह फैलाकर साधुओं को घेर कर उन पर हमला करने का आरोप है। घटना पुरुलिया जिले के काशीपुर क्षेत्र के गौरानडीह गांव की है।
केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने तीरंदाजों का बढ़ाया हौसला। केंद्रीय मंत्री सह भारतीय तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष अर्जुन मुंडा ने खरसावां के दामादरी तीरंदाजी मैदान में तीरंदाजी के लिए नए शेड व शौचालय का शिलान्यास किया। अगले दो माह में ये कार्य पूर्ण हो जाएंगे। तीरंदाज व स्थानीय लोगों को संबोधित करते हुए अर्जुन मुंडा ने कहा है कि इस शेड के बन जाने से प्रशिक्षु तीरंदाज अपनी प्रैक्टिस और अच्छे ढंग से कर सकेंगे। दामादरी का यह तीरंदाजी प्रशिक्षण केंद्र ऐतिहासिक है। करीब 20 वर्ष पूर्व यहां से तीरंदाजी का प्रशिक्षण शुरू किया गया था। इसके साथ ही दोगुनी में तीरंदाजी अकादमी स्थापित की गई थी। अब यह देखकर काफी खुशी होती है कि यहां से दर्जनों राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज तैयार हुए हैं। यहां से दीपिका और पलटन हंसदा जैसे कई अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज निकले हैं। 16 जनवरी को एचईसी मुख्यालय घेराव करेंगे अधिकारी। एचईसी में 16 जनवरी को कोई काम नहीं होगा। इस दिन एचईसी के सभी कर्मचारी आकस्मिक अवकाश पर रहेंगे और मुख्यालय का घेराव करेंगे। एचईसी ऑफिसर्स एसोसिएशन ने यह जानकारी दी है। एसोसिएशन की ओर से जारी विज्ञप्ति में कहा गया है कि 2 जनवरी को कर्मचारियों की समस्याओं के बारे में विस्तृत रूप से बताया गया। इस संबंध में उच्च प्रबंधन को एक चिट्ठी भी लिखी गई। उस चिट्ठी में स्पष्ट किया गया था कि सात दिन के भीतर एचईसी के कर्मचारियों की समस्याओं पर गौर करते हुए उनके निदान की पहल की जाए, लेकिन अब तक उसका कोई जवाब नहीं मिला। एसोसिएशन ने कहा है कि पत्र के जरिए प्रबंध को अल्टीमेटम दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद हमारी मांग पर कोई विचार नहीं हुआ है। मकर संक्रांति पर नमो पतंग उत्सव। बीजेपी सांसद संजय सेठ की ओर से मकर संक्रांति के अवसर पर 14 जनवरी को भव्य नमो पतंग उत्सव का आयोजन किया गया है। राजधानी रांची के रातू रोड स्थित ओटीसी मैदान हेहल में 11 बजे से नमो पतंग उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इस मौके पर बच्चों के बीच पतंग प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। पतंग पर राम मंदिर एवं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चित्र आकर्षण का केंद्र होंगे। आपको बता दें कि पिछले 16 वर्षों से पतंग उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। सांसद संजय सेठ ने बताया है कि 16 साल पहले जब पतंग उत्सव का आयोजन किया गया था, तब बाबा रामदेव द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। इसके बाद से लगातार सांसद संजय सेठ के नेतृत्व में यह आयोजन होता आ रहा है। मकर संक्रांति के बाजार में लगी भीषण आग। मकर संक्रांति को लेकर बाजार सज चुके हैं। पश्चिमी सिंहभूम जिले के चाकुलिया स्थित केरू कोचा में भी त्योहार को देखते हुए विशेष हॉट बाजार लगाया गया था। हॉट बाजार में पटाखा बेचने और दुकानदार भी पहुंचे थे। उन्हीं पटाखों में किसी कारणवश आग लग गई। आगलगी की इस घटना में करीब 40 लाख रुपए का नुकसान हो गया है। बता दें कि चाकुलिया स्थित केरू कोचा में हर मंगलवार को बड़ा बाजार लगता है। वहीं मकर संक्रांति में हर साल बृहद स्तर पर विशेष बाजार सजते हैं। इस साल भी बाजार लगा था, जिसमें पटाखे की दुकान भी लगाए गए थे। जानकारी के मुताबिक बाजार में करीब 50 पटाखा दुकान लगे थे, जिसमें आग लग गई।
निर्वाचन आयोग की चिट्ठी नगर निकाय चुनाव के लिए तैयार रहे उपायुक्त। Jharkhand निर्वाचन आयोग ने उच्च न्यायालय द्वारा नगर पालिका चुनाव कराने से संबंधित आदेश के मद्देनजर सभी उपायुक्तों सह जिला चुनाव पदाधिकारी को पत्र लिखा है। उपायुक्त को कहा गया है कि न्यायालय के आदेश के आलोक में राज्य के 48 नगर निकायों में चुनाव कराया जाना है। आयोग पूर्व में ही चुनाव के लिए सभी जिलों को मतदान सामग्रियाँ उपलब्ध करा चुका है। जिलों को उपलब्ध कराई गई सामग्रियों को छोड़कर अन्य सामग्रियों की व्यवस्था जिला चुनाव पदाधिकारी के स्तर से ही की जानी है, जिसके लिए चुनाव के पूर्व मतदान सामग्रियों की व्यवस्था व अन्य मदों में खर्च के लिए राशि की आवश्यकता का आकलन करना आवश्यक है। आयोग ने उपायुक्तों को नगर निकाय चुनाव के लिए मतदान सामग्रियों की व्यवस्था व अन्य मदों में व्यय भार का आकलन करते हुए नगर विकास विभाग को प्रेषित करने का निर्देश दिया है। Jharkhand मौसम। Jharkhand में कपकपाती ठंड के बीच Jharkhand में मौसम का मिजाज बदलने वाला है। मौसम विभाग की माने तो कोहरे के बाद बारिश के आसार हैं। Jharkhand में ठंड का कहर जारी है। शनिवार को सभी जिलों का न्यूनतम तापमान सुबह में 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जा रहा है। यह स्थिति 15 जनवरी तक रहेगी। इसी दौरान राजधानी रांची समेत अन्य जिलों का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहेगा। 15 जनवरी से राज्य के कुछ हिस्सों में बादल छाए रहने का अनुमान है। वहीं 17 से लेकर 19 जनवरी तक राज्य के कुछ हिस्सों में बारिश भी हो सकती है। मौसम केंद्र ने पूर्वानुमान किया है कि बारिश से पूर्व न्यूनतम तापमान बढ़ सकता है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर घर घर दिए जा रहे निमंत्रण। अयोध्या राम मंदिर को लेकर चारों तरफ उत्साह का माहौल है। 22 जनवरी 2024 को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर Jharkhand में निमंत्रण दिए जा रहे हैं। अयोध्या धाम श्री राम जन्मभूमि से पूजित होकर आया अक्षत व नूतन मंदिर के चित्र से Jharkhand प्रांत के सभी जिलों में तेरहवें दिन भी कार्यकर्ताओं ने काफी उत्साहपूर्वक गांवों व नगरों की गली गली में हजारों परिवारों को निमंत्रण दिया है। विश्व हिंदू परिषद क्षेत्र संगठन मंत्री आनंद कुमार ने बोकारो, धनबाद, साहेबगंज, पाकुड़, वहीं प्रांत मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र साहू, प्रांत संगठन मंत्री देवी सिंह ने रामगढ़ हजारीबाग के डेमोटांड़ व चरही कोडरमा, देवघर गिरिडीह के पीराटांड़, इसरी बगोदर, विष्णुगढ़ प्रखंड के गांव गोविंदपुर तथा प्रांत सह मंत्री मनोज पोद्दार एवं बजरंग दल प्रांत संयोजक दीपक ठाकुर ने खूंटी, गुमला, लातेहार और पलामू प्रवास कर कार्यकर्ताओं का उत्साहवर्धन कर अभियान को गति दी है। Jharkhand हाईकोर्ट ने कहा, बूढ़े पिता की देखभाल करना बेटे का धर्म। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस सुभाष चंद्र की अदालत ने एक अपील याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा है कि बुजुर्ग पिता की देखभाल करना बेटे का धर्म है। अदालत ने बेटे को अपने पिता को जीवन यापन भत्ता देने का भी निर्देश दिया है। अदालत ने प्रार्थी मनोज कुमार साह को अपने पिता को हर माह तीन हजार रुपये देने का निर्देश देते हुए निचली अदालत के आदेश को सही बताया। इसके साथ ही बेटे की याचिका खारिज कर दी गई। मनोज ने अपील याचिका दायर की थी। बता दें, कोडरमा की निचली अदालत ने मनोज साहू को पिता को तीन हजार रुपये मासिक गुजारा भत्ता देने का आदेश दिया था, जिसके खिलाफ मनोज ने हाईकोर्ट में अपील दाखिल की थी।
आदिवासी संगठनों का पैदल मार्च 30 जनवरी को। कुर्मी जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने के विरोध में आदिवासी संगठनों के प्रतिनिधि 30 जनवरी को मोराबादी मैदान से बिरसा चौक तक पैदल मार्च करेंगे। मार्च के बाद सीएम को ज्ञापन सौंप कुर्मी को एसटी की सूची में शामिल करने का विरोध किया जाएगा। आदिवासी संगठनों की शनिवार को केंद्रीय धुमकुड़िया में हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया। बैठक में पूर्व मंत्री देव कुमार धान, रवि तिग्गा, बलकू उरांव, अंतु तिर्की, फूलचंद तिर्की, अजय तिर्की, बबलू मुंडा, अजीत उरांव खरवार मौजूद थे। ओबीसी मोर्चा ने आरक्षण देकर निकाय चुनाव कराने की मांग की। राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा के Jharkhand प्रदेश अध्यक्ष राजेश गुप्ता ने शनिवार को दिल्ली स्थित Jharkhand भवन में Jharkhand सरकार के मंत्री आलमगीर आलम और बन्ना गुप्ता से मुलाकात कर ओबीसी को आरक्षण देने के बाद ही प्रदेश में नगर निकाय चुनाव कराने का मांग पत्र सौंपा। राजेश गुप्ता ने कहा है कि Jharkhand में अपने गठबंधन की सरकार है, इसलिए राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा आपसे मांग करता है कि ट्रिपल टेस्ट कराने और ओबीसी को आरक्षण देने के बाद ही शहरी निकाय का चुनाव सरकार करवाए। उन्होंने कहा है कि सरकार जल्द से जल्द राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति की प्रक्रिया भी पूरी कराए, जिससे ट्रिपल टेस्ट का रास्ता साफ हो सके। दोनों मंत्री ने स्पष्ट किया है कि ओबीसी को आरक्षण देकर ही शहरी नगर निकाय चुनाव कराने का काम किया जाएगा। इसके लिए सरकार प्रयत्नशील है। धन्यवाद।